हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं 2019 की Tamil language supernatural thriller film Aruvam का, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया हुआ है be Shakal. फिल्म को लिखा और डायरेक्ट किया हुआ है Sai Sekhar ने। लीड रोल में देखने को मिलेंगे Siddharth और Catherine Tresa. फिल्म की कहानी की बात करें तो जगन्नाथन, जिसका रोल प्ले कर रहे हैं Siddharth, जो एक फूड सेफ्टी ऑफिसर है और वो कई बिजनेसमैन के लिए काफी ज्यादा परेशानी खड़ी कर देता है। और इसके अलावा जगन को ज्योति नाम के स्कूल टीचर से प्यार हो जाता है। ज्योति का कैरेक्टर प्ले कर रही है Catherine Tresa. और जब सभी चीजें अच्छी तरह से जा रही होती है तब जगन्नाथन जिस जिस बिजनेसमैन से मिलता है वो सभी बिजनेसमैन एक के बाद एक मरने लगते हैं। ये सब क्यों हो रहा है, वो सभी बिजनेसमैन क्यों मर रहे हैं, जगन्नाथन का इससे क्या ताल्लुक है और साथ ही में जगन्नाथन और फूड सेफ्टी के बीच में क्या कनेक्शन है, ये सभी चीजें जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। राइटर डायरेक्टर है शेखर, जिन्होंने फिल्म के साथ डिसेंट काम किया हुआ है। उन्होंने जो कॉन्सेप्ट चूज किया हुआ था वो काफी हार्ड हिटिंग था। फिल्म का जो उनका पॉइंट था, जो कॉन्सेप्ट था, जो आइडिया था, वो यूनिक और बढ़िया नजर आ रहा था और उन्होंने वो ड्रामा, वो कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से एग्जीक्यूट किया हुआ था। लेकिन फिल्म का स्क्रीन प्ले उतना बेहतर नजर नहीं आ रहा था और उस ड्रामा के अलावा जितने भी हॉरर सीन्स उन्होंने एग्जीक्यूट किए हुए वो सभी काफी ज्यादा डाउन नजर आ रहे थे। वो, वो फिल्म के आइडिया को, फिल्म के ड्रामा को काफी ज्यादा let down करते हुए नजर आ रहे थे। फिल्म का म्यूजिक दिया हुआ है एस थमन ने, जिनका बैकग्राउंड स्कोर काफी इंप्रेसिव नजर आ रहा था। फिल्म का कैमरा वर्क आउटस्टैंडिंग नजर आ रहा था। जितने भी सीन्स थे उसको अच्छी तरह से शोकेस करके एक रियलिस्टिक मैनर में हमारे सामने पेश किया हुआ था। फिल्म की एडिटिंग जस्ट अबाउट ओके थी। कई ऐसे हॉरर सीन्स थे जिसका एग्जीक्यूशन उतना परफेक्ट नजर नहीं आ रहा था और साथ ही में वो काफी अननेसेसरी भी नजर आ रहे थे, उसको आसानी से काट दिया जा सकता था। जैसे कि मैंने बताया कि फिल्म का जो बेसिक कॉन्सेप्ट था वो फूड सेफ्टी को लेकर था और लोग किस तरह से फूड पॉइजनिंग से सफर हो रहे हैं वो सभी चीजों को अच्छी तरह से फिल्म में इंसर्ट किया हुआ था। और फिल्म की इस बेसिक कहानी में जिस तरह से लव स्टोरी को इंसर्ट किया हुआ था, स्टोरी लाइन में जिस तरह से उन्होंने फिट किया हुआ था, वो काफी इंटरेस्टिंग नजर आ रहा था। जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि फिल्म का जो कॉन्सेप्ट था वो यूनिक और अच्छा नजर आ रहा था, लेकिन स्क्रीन प्ले में काफी ज्यादा प्रॉब्लम नजर आ रही थी। जो लव सीन ऐड किए हुए थे उस लव सीन में कुछ ऐसे सीन्स थे जो काफी अननेसेसरी थे, जिसे फिल्म में डालने की उतनी कुछ जरूरत नहीं थी, उसे आसानी से चॉप आउट किया जा सकता था। और फिल्म का प्रॉब्लमेटिक स्क्रीन प्ले होने की वजह से, साथ ही में कुछ अननेसेसरी सीन्स होने की वजह से फिल्म कई एरिया में हमें काफी ज्यादा डाउन वीक नजर आ रही थी। हॉरर एपिसोड जिस तरह से शोकेस किया हुआ है उसका एलिवेशन था जो फिल्म को उतना बेहतर लेवल नहीं दे पा रहा था। वो काफी ज्यादा रूटीन और पहले की कई मूवीज में देखे हुए होंगे ऐसा नजर आएगा। फिल्म के लीड एक्टर यानी कि Siddharth, जो अपने रोल के साथ एक क्लीन परफॉर्मेंस देते हुए नजर आते हैं। उन्होंने एक फूड इंस्पेक्टर का रोल प्ले किया हुआ है जो काफी सिंसियर और साथ ही में ऑनेस्ट है और उन्होंने वो रोल काफी सिंसियर तरीके से निभाया हुआ है और उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट इमोशंस को काफी बढ़िया तरीके से शोकेस किया हुआ था। और उन्होंने जिस तरह से हॉरर सीक्वेंस में, हॉरर सीन्स में अपने इमोशंस डिलीवर किए हुए वो काफी प्रीटी गुड नजर आ रहे थे। वो हॉरर सीन्स को एक बढ़िया टच देते हुए नजर आते हैं उनके परफॉर्मेंस की वजह से, उस हॉरर सीन में थोड़ी बहुत जान रह जाती है। Catherine Tresa जो लीड एक्ट्रेस थी, उन्होंने अपने रोल के साथ काफ़ी वंडरफुल काम किया हुआ है। वो भी Siddharth की तरह ही एक बढ़िया परफॉर्मेंस देती हुई नजर आती है। उनका परफॉर्मेंस फिल्म का one of the highlight point नजर आता है और उनका लुक फिल्म में काफ़ी सिंपल रखा गया था और साथ ही में जो हॉरर सीन्स थे उसमें उनका जो परफॉर्मेंस था वो आउटस्टैंडिंग था। साथ ही में जो इमोशनल सीन्स थे उन्होंने काफ़ी बढ़िया तरीके से डिलीवर किए हुए थे। इमोशनल सीन्स उनके आपको बेहतरीन तरीके से कनेक्ट होंगे। Kabir Duhan Singh जो विलन के रोल में आपको दिखाई देंगे और उन्होंने बैड गाय वाला किरदार काफ़ी औसम तरीके से निभाया हुआ है। सतीश और बाकी के सभी सपोर्टिंग एक्टर्स ने अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दिया हुआ है। और फिल्म में जिस तरह से दिखाया हुआ है कि फूड इंडस्ट्री को किस तरह से ऑपरेट किया जाता है और बेड फूड प्रोडक्ट्स को किस तरह से रिसाइकल करके हमारे सामने भेज दिया जाता है, वो सभी चीज़ें अच्छी तरह से स्टनिंग मैनर में शोकेस की हुई है। इसके अलावा मेकर से कहीं ज़्यादा गलतियाँ हुई है, कई जगह पे एग्जीक्यूशन भी काफ़ी ख़राब नज़र आ रहा था। उनके पास काफ़ी बढ़िया चांस था, कई ऐसे एरियाज थे फिल्म में उसमें कुछ ऐसे हॉरर सीक्वेंस डाल कर एक, एक बढ़िया सा एलिवेशन दे सकते थे, लेकिन डायरेक्टर पूरी तरह से फेल हो चुके हैं। हालांकि उन्होंने जो सीरियस ड्रामा चूज़ किया हुआ था, जिस तरह से उन्होंने उस सीरियस सोशल ड्रामा को हमारे सामने पेश किया हुआ था वो परफेक्ट था। हाँ, उसमें कमर्शियल टच नहीं था, जिसकी वजह से जो मसाला ऑडियंस है वो उनसे थोड़ी बहुत दूर नजर आएगी, यानी कि मास ऑडियंस को वो सभी चीज़ें थोड़ी बहुत कम भाएगी। लेकिन जो सीरियस ड्रामा था उन्होंने काफ़ी पकड़ के साथ एग्जीक्यूट किया हुआ था। और फिल्म का जो इंटरवल था उसमें एक बढ़िया ट्विस्ट डाला हुआ है, वो ट्विस्ट अच्छा था, लेकिन, लेकिन उससे पहले आपको कुछ भी ऐसा कोई बड़ा ट्विस्ट नज़र नहीं आएगा। फिल्म की कहानी एक फ्लैट तरीके से उन्होंने नरेट की हुई है। तो मैं 2019 की Tamil language supernatural thriller film Aruvam यानी कि be shakal को 5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूँ। कुल मिला के कहे तो Aruvam यानी कि be shakal एक ठीक ठाक सोशल ड्रामा फिल्म है जिसका हॉरर एलिमेंट आपको नहीं पसंद आएगा, लेकिन सोशल ड्रामा था वो परफेक्ट था, वो कनेक्ट करेगा, उस वजह से आप देख सकते हो। हालांकि इस फिल्म में ऐसा कुछ कमर्शियल एलिमेंट नहीं है। अगर आप सीरियस ड्रामा पसंद करते हो तो ही इस फिल्म को देखना, अदरवाइज इस फिल्म को स्किप कर सकते हो, उतना कुछ खास नुकसान नहीं होगा। तो बस गाइज आज के रिव्यू में इतना ही था। I hope आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप ये फिल्म देखते हो तो फिल्म देखने के बाद हमें कमेंट करो कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवी के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.